विक्सित भारत के वीजन को लेकर देश की अम्रत यात्रा का नेत्रुत्व हमारे युवा ही कर रहे हैं इसलिए अम्रत काल के इस प्रसम बजेट में युवाओं को और उनके भविश्च को सबसे जादा एहमियत दी गई है हमारा एजुकेशन सिस्टिम प्रैक्टिकल हो इंडस्ट्री ओर्येंटेड हो यह बजेट इसकी नीव मजबूत कर रहा है वर्सों से हमारा एजुकेशन सेक्टर रिजी डिजी का शिकार रहा हमने इसको बदलने का प्रयास किया है हमने एजुकेशन और स्किलिंग को युवाओं के एप्टिटूड और आने वाले समय की डिमांड के हिसाब से रिजी ओर्येंट किया राश्ट्रिय सिक्षा नीती में भी लर्निंग और स्किलिंग दोनों पर समान जोर दिया गया है मुझे खुशी है कि इस प्रयास में हमें टीचर्स का बहुत सपोर्ट मिला इससे हमें अपने बच्चों को अतीत के बोच से मुक्त करने का बहुत होसला मिला है इसने सरकार को एजुकेशन और स्केलिंग सेक्टर में और रिफार्म करने के लिए प्रोच साहित किया है साथियों नई टेक्नोलोजी नई तरह के क्लास्रूम के निर्मान में भी मदद कर रही है कोवीड के दोरान ये हमने अनुभव भी किया है इसलिए आज सरकार ऐसे टूल्स पर फोकस कर रही है जिससे एनिवेर एक्सेस अफ नॉलेज सुनिस्टिद हो सके आज हमारे ए लर्निंग प्लेटफॉर्म स्वयम में तीन करोड मेंबर है वर्चुल लेप्स और नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी में भी नॉलेज का बहुत बड़ा माध्यम बनने की संभावना है डिटी एच चैनल्स के माध्यम से स्टूडन्स को भी स्थानिय भाषाओं में पढ़ाई का आउसर मिल रहा है आज देश में ऐसे अनेक डिजिटल और टेकनोलोजी आधारित इनिशेटिव चल रहे हैं इन सारे इनिशेटिव को नेश्टनल डिजिटल उनिवर्स्टिव से और बल मिलेगा ऐसे फिचरिस्टिक कदम हमारी सक्षा, हमारी स्कील और हमारे ज्ञान विज्ञान के पूरे स्पेस को बदलने वाले हैं अब हमारे टीचर्स के भूमिका सिर्फ क्लास्रूम तक सिमित नहीं रहेंगी अब हमारे टीचर्स के लिए पुरा देश, कुरी दुनिया ही एक क्लास्रूम की भाती होगा ये टीचर्स के लिए आउसरों के नए द्वार खोलने वाला है हमारे एजुकेशनल इंस्टिटूशन्स के लिए भी अब देश भर से टीचिंग मट्रियल की अनेक प्रकार की विविदताएं अनेक प्रकार की विशेस्ताएं स्थानिय तच ऐसी अनेक बाते उपलब्द होने वाली है और सबसे बड़ी बात इससे गाउं और सहर्जा स्कुलों के बीच जो खाई होती थी वो दूर होगी सबको बराबरी के अवसर मिलेंगे चाथियों हमने देखा है कई देश ओन दे जॉब लर्निंग पर विशेस बल देते हैं बीते वर्षों में केंदर सरकार ने अपने युवाओं को आउटसाइड दे क्लास्रूम एक्स्पोजर देने के लिए इंटरंसिप और एप्रेंटरिशिप को और फोकस किया है आज नेशनल इंटरंसिप पोर्टल पर लगभग 75,000 एंटरंसिप की लगभग 25 लाख रिक्वार्मेंट पोस्ट कर चुके है इससे हमारे युवाओं और इंडस्ट्री दोनों को बहुत लाप हो रहा है मैं इंडस्ट्री और सिक्षा से जुड़े समस्तानों से आगर करूंगा कि इस पोर्टल का अधिक से अधिक उप्योग करें देश में इंटरंसिप के कल्चर का हमें और विस्तार करना है साथ्यों मेरा ये मानना है एप्रेंटिफ सिप्स हमारे युवाओं को फ्यूचर रेडी बनाने में मदद करती हैं हम भारत में एप्रेंटिफ सिप्स को भी बढ़ावा दे रहे हैं इसमें हमारी इंडर्स्ट्र को भी उचीद स्किल्स से जुड़ी वर्कफोर्स की पहचान करने में भी आसानी होगी इसलिए इस बजेट में करीब पचास लाख युवाओं के लिए नेशनल एप्रेंटिफ सिप् प्रमोशन स्कीम के तहर्ट स्टाइपन का प्रावधान किया गया है यानि हम एप्रेंटिफ सिप् के लिए बातावण भी बना रहे हैं और पेमेंट्स भी इंडर्स्ट्री को मदद दे रहे हैं मुझे विश्वास है कि इंडर्स्ट्री इसका भरपूर लाब उठाएगी साथियों आज भारत को दुनिया मैनुफेक्टरिय हफ के रुपए देख रही है इसलिए आज भारत में निवेश को लेकर दुनिया में उत्साह है ऐसे में स्केल वर्कफोर्स आज बहुत काम आती है इसलिए इस बजेट पर स्केलिंग पर बीते वर्षों के फोकस को हमने आगे बढ़ाया है प्रधान मंति काउशल विकास योजना 4.0 आने वाले वर्षों में लांखो युवाओं को स्किल रिस्किल और अप्स्किल करेगी इस योजना से आदिवासियों दिव्यांगों और महिलाओं की जरुरत के अनुसार टेलर मेड प्रोग्रेम्स बनाए जा रहे हैं साथी इसमें इंडस्टी 4.0 जैसे AI, Robotics, IOT, Drones ऐसे अनेक सेक्टर्स के लिए भी Manpower का निर्मान किया जा रहा है इससे International Investors के लिए भारत में काम करना और आसान होगा भारत में Investors को रिस्किलिंग पर जादा उर्जा और संसाधन नहीं खर्च करने पड़ेंगे इस बजेट में PM विश्वकर्मा काउसल संबान योजना का भी अलान किया गया है इससे हमारे पारंपारी कारीगरों हस्तसिल्पियों कलाकारों के स्किल डेवलप्मेंट पर जोड़ दिया जा रहा है PM विश्वकर्मा योजना इन कारीगरों को नया मार्केट भी दिलाने में मदद करेगी और इससे अनेक उत्पादों के बहतर दाम भी मिलेंगे साथियों भारत में एजुकेशन सेक्टर में तेजी से बढ़लाव लाने के लिए अकेडेमिया और इंडिस्ट्री की भूमी का और पार्टर सी बहुत बड़ी है इससे मार्केट की जरुवत के हिसाब से रिसर्च संभव हो पाएगी और रिसर्च के लिए इंडिस्ट्री से परियाप्त फंडिम मिलेगी इस बजेट में AI के लिए जिन तीन सेंटर्स अफ एक्सलेंस की बात की गई है उनमें इंडिस्ट्री अकेडेमिया पार्टर्शिप मजबूत होगी ये भी तय किया गया है कि ICMR Labs को Medical College और Private Sector R&D टिम्स के लिए उप्लुप्द किया जाए मुझे पूरा भरोसा है कि देश में R&D एकोसिस्टिम को मजबूत करने के लिए उठाए गए ऐसे हर कदम Private Sector जादा से जादा फाइदा उठाएगा साथियो बजेट में जो निरने लिए गए है उनसे हमारी Whole of Government Approach 20 पस्ट होती है हमारे लिए Education और Skilling सिर्फ इन से जुड़े मंत्राला या विभाग तक सिमित नहीं है हर सेक्टर में इनके लिए संभावना है यह सेक्टर हमारी Economy के बढ़ते Size के साथ बढ़ते जा रहा है मेरा Skilling और Education से जुड़े Stakeholder से आग रहा है कि अलग-अलग सेक्टर में आ रही इन Opportunities को Study करें इससे हमें इन नए सेक्टर के लिए जरूरी Workforce तयार करने में आसानी होगी अब जैसे आप भारत के तेजी से बढ़ते हैं सिविल एविशन सेक्टर से जुड़ी खबरों को देख सुन रहे हैं कि दिखाता है कि भारत की ट्रेवल और टूरिजम इंडर्स्ट्री का कितना विस्तार हो रहा है कि रोजगार के बहुत बड़े माध्यम है इसलिए हमारे स्केलिंग सेंटर्स और एजुकेशन इंस्टिटिव स्टेशन को इसके लिए भी कैप्रसिटीज तयार करनी होगी मैं चाहूंगा जो युवा स्केल इंडिया मिशन के तहत प्रस्षित हुई है हम उनका भी अपडेटेड डेटाबिस तयार करें क्योंकि कई ऐसे ही हुआ होंगे जिनके स्किल्स को अपग्रेड करने की जरुरत होगी डिजिटल टक्नोलोजी और एई आई के आने के बाद हमारा ये प्रस्षित वर्कफोर्स पीछे न छुड़ जाए हमें इसके लिए अभी से काम करना होगा साथियों मुझे पूरा विश्वास है कि हाँ fruitful discussions होंगे बहतर सुझावाएंगे बहतर समाधान निकलेंगे और एक नए संकल्प के साथ नए उर्जा के साथ हमारी युवापीडी के उजवल भविश के लिए इन महत्वपों छेतर को आपके विचारों से सम्रुद्द कीजिए आपके संकल्प से आगे बढ़ाईए सरकार कंदे से कंधा मिला करके आपके साथ चलने के लिए तयार है मेरी आप सब को इस वेबिनार की सभलता के लिए बहुत बहुत शुकामनाए है धन्यवाद